दोस्तों स्वागत है आपका trade tips चैनल में। और जैसे कि मैंने आपको फ्राइडे को एक वीडियो में बताया था दोस्तों कि मार्केट के गिरने के चांसेस 99% है मंडे को, और आप यहाँ पे देख सकते हो मार्केट यहाँ पे निफ्टी है जो लगभग 500 पॉइंट्स के यहाँ पे गिरा है, सेंसेक्स 1500 पॉइंट के आसपास गिर चुका था दोस्तों, और निफ्टी बैंक भी सिमिलर 1500 पॉइंट्स के आसपास गिरा था दोस्तों। मैंने आपको ऑलरेडी ये बात बताई है कि जब आप जैसे जो इन्वेस्टर है, मेरे इस इन्वेस्टर, रिटेल इन्वेस्टर, जब हम लोग बेचते हैं तब मार्केट इतना नहीं गिरता। ये इसीलिए गिर रहा है कि जो फॉरेन इंस्टीट्यूशन है वो यहाँ पे अपना माल बेच रहे हैं, विदेशी जो इन्वेस्टर है वो यहाँ पे अपना माल बेच रहे हैं क्योंकि उनके कंट्रीज में कोविड के केसेस बढ़ रहे हैं, तो वो यहाँ पे रिस्क नहीं लेना चाहते। इसीलिए आप देख सकते हो मार्केट कभी इतना नहीं गिरता। 100-200 पॉइंट्स हम लोग अंडरस्टैंड करते हैं, लेकिन 1500-1600 पॉइंट्स ये बहुत ज़्यादा हो जाता है। और उसको देख के जो हमारे डोमेस्टिक इन्वेस्टर है वो भी अपना माल बेचना शुरू कर दे दोस्तों। तो यहाँ पे आपको कोई भी स्विंग ट्रेडिंग की स्ट्रैटेजी अगले एक या दो महीने तक ट्राई नहीं करनी है, ये मैं फल मेरे एक्सपीरियंस के तौर पे बता रहा हूँ, क्योंकि अगर आप यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करोगे करंट सिचुएशन में तो आपको 10 टू 15% के लॉस होने के चांसेस है, क्योंकि यहाँ पे मार्केट करेक्ट कर रहा है अभी, और कितना करेक्ट करेगा ये हमें नहीं पता। तो जितना मार्केट गिर रहा है उतना उनको गिरने दीजिए, डायरेक्टली इन्वेस्ट मत कीजिए। एक पॉइंट आएगा आपको वहाँ पे चांस मिलेगा इन्वेस्टमेंट करने का, तभी आप वहाँ पे अपना पैसा लगाइए। लेकिन गिरते हुए मार्केट में पैसा मत डालिए, जितना आप डालोगे उतना ही लॉस आपको वहाँ पे सहना पड़ेगा। ये लास्ट जो मार्च 2020 में जो कोविड की जो केसेस आए थे उसके बाद में देखिए जो मार्केट फॉल डाउन हुआ था उसने जून के महीने में रिकवरी चालू की थी। तो आपको एक दो महीना यहाँ पे वेट करना है। डायरेक्टली भी किसी भी स्विंग ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी के लिए यहाँ पे अप्लाई मत कीजिए। कोई भी स्टॉक्स खरीदने से पहले मार्केट को देखिए, मार्केट की सेंटीमेंट क्या है पूरा। अगर सेंसेक्स डाउन है और अगर आप सोच रहे हो कि आप जो स्टॉक लोगे वो ऊपर जाएगा, तो ये ऐसा कभी नहीं होगा दोस्तों। मार्केट अभी एक, एक साइड जा रहा है तो उसे जाने दीजिए। मैं आपको यहाँ पे एक तरीका बताने वाला हूँ, गिरते हुए मार्केट में आपको पैसे कहाँ से कमाना है दोस्तों, इंट्राडे करके। मैंने ऑलरेडी आपको बहुत सारे स्ट्रैटेजीज बताए, लेकिन ये जो स्ट्रैटेजी है ये स्ट्रैटेजी आपको इस गिरते हुए मार्केट में भी पैसा कमा के देगी दोस्तों। यकीन नहीं आता तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए, स्किप बिल्कुल भी ना करें और स्ट्रैटेजी को समझिए दोस्तों। मैं हमेशा आपको बार-बार वही बोल रहा हूँ, आप स्ट्रैटेजी को समझते नहीं हो, वीडियो स्किप करके देखते हो और जब आपको लॉस होता है तो मुझे कमेंट में डालते हो दोस्तों कि स्ट्रैटेजी वर्कआउट नहीं होती।
आप पूरा वीडियो देखिए और ट्राई करने से पहले पेपर ट्रेड कीजिए। यहाँ पे कितने सारे एप्लीकेशन है, न्यू स्टॉक है, मनी बाय है, मनी पॉट है, सारे एप्लीकेशन आपको वहाँ पे फ्री में मिल रहे हैं, लेकिन आपको ट्रेड करना है रियल मार्केट में, स्ट्रैटेजी को पूरी देखनी नहीं है। और वहाँ पे लॉस होने के बाद आ जाता है कमेंट करने के लिए कि मुझे लॉस हुआ है, मुझे लॉस हुआ है। तो सबसे पहले आपको सीखना पड़ेगा। सीखने के लिए अब ये टाइम है दोस्तों, मैं अभी आपको अवॉइड क्यों करने बोल रहा हूँ स्विंग ट्रेडिंग के लिए कि मुझे मालूम है दोस्तों मार्केट जब करेक्ट होता है तो बहुत परसेंट में करेक्ट हो रहा है, तो उसके लिए आपको वेट करना है। जब भी मौका मिलेगा दोस्तों मैं खुद वीडियो बनाऊंगा दोस्तों कि अभी यहाँ से हम लोग इन्वेस्टमेंट करने के लिए चालू कर सकते हैं। मुझे भी पैसा कमाना दोस्तों, मैंने भी पैसा लगाया है, लेकिन मुझे कब पैसा नहीं लगाना ये मुझे मालूम है, ये आपको भी सीखना पड़ेगा दोस्तों। अभी करंट जो सिचुएशन चल रही है दोस्तों, इतना कभी मार्केट नहीं गिरता। आप फ्राइडे भी देख सकते हो, फ्राइडे भी मार्केट गिरा था, लेकिन आज जैसे फॉरेन में बहुत केसेस बढ़ रहे हैं तो सवाल ही नहीं कि वो लोग अपना इन्वेस्टमेंट यहाँ पे रखेंगे। उनको मालूम है कि कभी भी उनके यहाँ पे लॉकडाउन लग सकता है, तो वो वहाँ पे अपना पैसा विड्रॉ कर रहा है, पुल आउट कर रहे हैं अपने मार्केट से। हमारे जो फॉरेन इंस्टीट्यूशन है बाहर के कंट्री में इतना नहीं है, तो हमारे जो लोग है बाहर के कंट्री में बेचेंगे अपना माल तो उतना फर्क नहीं गिरेगा जितना अभी बाहर के लोग हमारे कंट्री में माल बेच रहे हैं तो बढ़ रहा है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, एक स्ट्रैटेजी है, मैंने ऑलरेडी आपको बहुत टाइम बताई है, ये bank nifty की स्ट्रैटेजी है और हमेशा मैं bank nifty में ट्रेड करना पसंद करता हूँ, क्योंकि bank nifty में जो वैल्यूएशन आता है, जो फ्लक्चुएशन आता है, वो आपको निफ्टी में नहीं मिलता। निफ्टी में बहुत स्लो तरीके से अप्स एंड डाउन होता है, लेकिन यहाँ पे bank nifty में 20-30 पॉइंट सडनली नीचे ऊपर हो जाता है। और एक बार एक ऐसा मूवमेंट आपको देती दोस्तों कि वहां पे आपको एक ही कैंडल में कम से कम 100 टू 150 पॉइंट्स मिल जाते हैं इजीली। तो दोस्तों स्ट्रेटजी क्या है, एकदम सिंपल स्ट्रेटजी है। यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने हाई लो मार्क के रखा है 15 मिनट से कैंडल का। मैं हमेशा 15 मिनट्स ही फॉलो करता हूँ दोस्तों। और 15 मिनट से कैंडल का हाई लो मार्क करने के बाद दोस्तों हमें पोजीशन बनानी है। ये जो है लो ब्रेकआउट होने के बाद हाई के चांसेस तो यहाँ पे आज बने ही नहीं ब्रेकआउट के। यहाँ पे लो ब्रेकआउट हुआ तो लो ब्रेकआउट के बाद हमें वहाँ पे पोजीशन बनानी है। ट्रेंड मैंने आपको बताया, ट्रेंड वहाँ पे होता है डाउन ट्रेंड, तो हम लोग यहाँ पे वेट करेंगे लो ब्रेकआउट का। लो ब्रेकआउट हुआ है 10 बजे के आसपास और वहां से हमें अगले हाफ एन आवर तक वो कैंडल में बने रहना है। और यहाँ पे कैंडल ने दिए हैं कम से कम 70 टू 80 पॉइंट्स दोस्तों एक ही कैंडल में। मतलब आप नज़दीक का पुट ऑप्शन भी बाय करते तो आपको प्रॉफिट होता कम से कम 4000 रुपीज एक लॉट के पीछे, ठीक है। ये है स्ट्रेटजी। ऊपर वाला जो है लाइन ये है हाई, ये मैंने रखा है स्टॉप लॉस। इसके ऊपर जाने के चांसेस अगर आपको लगते हैं तो आपको वहाँ पे एग्जिट लेना है। ये स्टॉप लॉस हिट होगा तो आपको ट्रेड या पोजीशन नहीं बनानी है बाद में। लेकिन आज आप देख सकते हो जो ब्रेकआउट दिया है उसके बाद में bank nifty ने डाउन साइड ही ट्रेड किया है। थोड़ा सा इधर यहाँ पे 2 बजे के आसपास इसने थोड़ा रिट्रेसमेंट दिया है, लेकिन ये नॉर्मली आज एक बॉक्स में ही ट्रेड हुआ है। तो हमें सिर्फ वहाँ पे ट्रेंड को आइडेंटिफाई करना है। ट्रेंड मतलब क्या है दोस्तों कि वो कौन से डायरेक्शन में जाने वाला है। अभी यहाँ पे छोटा बच्चा भी वहाँ पे समझ जाएगा कि आजकल ट्रेंड कौन सी चल रही है, तो डाउन ट्रेंड चल रही है। तो हमें वहाँ पे क्या करना है, हमें कोई कॉल ऑप्शन बाय नहीं करना, हमें बाय करना है पुट ऑप्शन। वो भी मैं आपको बताऊंगा दोस्तों कौन सा पुट ऑप्शन वहाँ पे आपको बाय करना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने आपके सामने निफ्टी बैंक का एक चार्ट ओपन किया है और यहाँ का ये जो 50 मिनट्स की कैंडल है इसका हाई लो मार्क करके रखा है। ध्यान से देखिए दोस्तों, स्किप बिल्कुल भी ना करें। और यहाँ पे ये जो फर्स्ट 15 मिनट्स की कैंडल है इसका हाई लो मार्क करके रखा और सुबह आपको पता ही चल गया होगा जैसे रेड मार्केट जो रेड कैंडल बनी है इतनी बड़ी है तो कोई चांसेस ही नहीं है दोस्तों कि ये गैप डाउन जो हुए इसको ये गैप को फील करेगा, क्योंकि जो न्यूज़ थी मार्केट में आज उसके वजह से सबको ही पता था कि मार्केट नीचे जाने वाला है, लेकिन कौन से पॉइंट से मार्केट यहाँ पे टर्नओवर लेगा ये किसी को भी नहीं पता था, कौन से पॉइंट से। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो दो बजे की कैंडल है इसके बाद में मार्केट ने थोड़ा सा यहाँ पे रिट्रेसमेंट दिया है और एक लेवल पे आके यहाँ पे क्लोज हुआ है। तो कब यहाँ पे मार्केट रिट्रेसमेंट लेगा ये किसी को भी नहीं पता होता है। तो सब लोग अपना जो कॉल ऑप्शन होता है या पुट ऑप्शन होता है वो बहुत नज़दीक से ट्राई करते हैं बाय करने का। अभी देखिए यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो ओपन हुआ था, ओपन हुआ था thirty five one twenty five, thirty five one twenty five और जो लो मारा दोस्तों सात सौ पॉइंट छह सौ पॉइंट नीचे लो मारा है। तो किसी को भी यहाँ पे आइडिया नहीं होता कि और कितना नीचे जाने वाला है दोस्तों। तो यहाँ पे आपको सबसे नज़दीक का कॉल ऑप्शन यहाँ पे लेना है। देखिए लो मारा है थर्टी फोर फाइव एटी फाइव, तो इसके नज़दीक का ऑप्शन होने वाला है थर्टी फोर फाइव हंड्रेड। ठीक है, थर्टी फोर फाइव हंड्रेड का हमें पुट ऑप्शन लेके चलना है अगले हाफ एन आवर के लिए। कितना? थर्टी फोर फाइव हंड्रेड का पुट ऑप्शन। मैंने ये नज़दीक का क्यों बोला दोस्तों, क्योंकि इसके चांसेस मोस्टली प्रोबेबली ज़्यादा होते हैं नाइन्टी नाइन परसेंट की इसको क्रॉस ओवर जल्दी कर जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कब ब्रेकआउट हुआ है, दस बजे के अराउंड जो कैंडल बनी है उसने ये ब्रेकआउट दे दिया है। और ब्रेकआउट देने के बाद आपको यहाँ पे कितने पॉइंट्स मिलते हैं ये भी मैं आपको बताऊंगा दोस्तों। यहाँ पे देखिए, ये देखिए ब्रेकआउट यहाँ पे हुआ है थर्टी फोर फाइव नाइन्टी थ्री से ब्रेकआउट दिया है और लो मारा है यहाँ पे आप देख सकते हो thirty four two forty three, thirty four two forty three, साढ़े तीन सौ पॉइंट्स दोस्तों अगले हाफ एन आवर के कैंडल ने आपको दिए हैं साढ़े तीन सौ पॉइंट्स। आप वहां पे वो जो पुट ऑप्शन बाय करते थर्टी फोर फाइव हंड्रेड वाला, कौन सा बोलो दोस्तों, thirty four five hundred bank Nifty का जो आप बाय करके चलते, यहाँ पे आप देख सकते हो thirty four five hundred put option. ठीक है, इसको मैं ऐड करता हूँ और इसका चार्ट देख लेंगे।
देखिए 383 से लेके दोस्तों आप देख सकते हो कितना गया है यहाँ पे 550, मतलब हाई कितना है दोस्तों 550, 550 और यहाँ से ब्रेकआउट के बाद समझो हम लोग 380 को जो भी अगर एंट्री लेते माइनस 380 170 पॉइंट्स, वो भी एक लॉट में दोस्तों। अगर आप यहाँ पे बाय करते तो 25 का एक लॉट होता है इंटू ट्वेंटी फाइव चार हज़ार दो सौ पचास एक लॉट में दोस्तों, एक लॉट में इतना प्रॉफिट आपको इजीली हो जाता। यही अगर आप एक ट्रेडर हो, नॉर्मल ट्रेडर हो, दो तीन लॉट तो आप इजीली लेते, इंटू तीन लॉट कीजिए, हो गया बारह हज़ार रुपये दोस्तों। तो यही आपको डेली करना है दोस्तों। अभी देखिए मार्केट की सिचुएशन जिस प्रकार से चल रही है, हमें बेहतर है कोई पुट ऑप्शन लेके चलिए, क्योंकि हमें ये मार्केट कितना गिरेगा और कब रिकवरी लेगा दोस्तों इसकी कोई गारंटी नहीं है। तो स्विंग ट्रेडिंग से अच्छा दोस्तों हम लोग यहाँ से कमाएंगे, जब मार्केट नॉर्मलाइज हो जाएगा उसके बाद में हम लोग ट्राई करेंगे स्विंग ट्रेडिंग के लिए। तो मैं आपको यही बताना चाह रहा हूँ कि अभी स्विंग ट्रेडिंग के पास ध्यान मत दीजिए, जितना हो सके उतना Intraday में कमाइए। bank nifty की स्ट्रैटेजी है, निफ्टी की स्ट्रैटेजी है दोस्तों, वहाँ पे top open is equal to low वाली कितने सारे स्ट्रैटेजी वो ट्राई कीजिए और प्रॉफिट जनरेट करने का ट्राई कीजिए। अगर आपको यहाँ पे थोड़ी सी भी हिचकिचाहट है तो जाके उसे पेपर ट्रेडिंग पे आजमाइए, सीखिए, उसके बाद में ट्राई कीजिए दोस्तों। तो दोस्तों आज का जो वीडियो है बेसिकली मैंने bank nifty के लिए बनाया था और आपको ये बताने के लिए कि अगले एक या दो महीने तक मैं तो कोई स्विंग ट्रेडिंग की स्ट्रैटेजी फॉलो नहीं करने वाला हूँ, तो आप भी मत कीजिए और यहाँ पे Intraday में जितना हो सके उतना आप कमाने का ट्राई कीजिए दोस्तों। तो वीडियो अगर पसंद आया दोस्तों तो वीडियो को लाइक करना ना भूलिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जितना हो सके वीडियो को शेयर कीजिए दोस्तों। आज के लिए इतना है दोस्तों, thank you दोस्तों।